Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, Re-NEET के रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट में केस नंबर 1083 फाइल किया गया था, उसको तो 4 अक्टूबर 21 को डिसमिस कर दिया गया था, ये आप सबको पता है। ये केस एक ही स्टूडेंट द्वारा फाइल किया गया था। अभी 13 स्टूडेंट द्वारा फाइल किया गया केस, जिसके केस नंबर 1108 है, वो अभी पेंडिंग में है, जिसकी हियरिंग 20 अक्टूबर 21 को है। ये हियरिंग डेट कंप्यूटर द्वारा जनरेटेड है, तो ये अप डाउन भी हो सकती है, क्योंकि पहले ये 18 अक्टूबर दिखाई दे रहा था। अभी इसी पर माननीय सुप्रीम कोर्ट का क्या फैसला होगा ये तो 20 अक्टूबर को ही मालूम चलेगा, लेकिन इसमें बेंच यानी कि जज वही हैं जो 4 अक्टूबर की हियरिंग में थे। और सुप्रीम कोर्ट के ज़्यादातर केसेज में यही देखा गया है कि रिलेटेड केसेज में जो प्रीवियस डिसीजन होता है उसी को बेस बनाया जाता है। 4 अक्टूबर की हियरिंग में डिसीजन था कि हम एक ही स्टूडेंट की याचिका पर 16 लाख स्टूडेंट का फ्यूचर दांव पर नहीं लगा सकते, तो इसमें भी यही कहा जा सकता है कि हम 13 स्टूडेंट की याचिका पर 16 लाख स्टूडेंट का फ्यूचर दांव पर नहीं लगा सकते। तो ये संभावना हो सकती है क्योंकि सेम मैटर पर ऑलरेडी हियरिंग हो चुकी है। तो नीट का रिजल्ट 15 अक्टूबर के नियर बाई आने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि ये हियरिंग डेट एनटीए के रिजल्ट को इफेक्ट नहीं करेगी, क्योंकि एक याचिका ऑलरेडी खारिज हो चुकी है। तो ये वीडियो आपकी जानकारी के लिए था। नीट व आंसर की के रिजल्ट के रिलेटेड जो भी अपडेट होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।